हाई एवरीवन सभी का वेलकम है अगेन YET यौरिंगली शूटर पे मैं हूँ आपका ट्रेनर आपका होस्ट अमन बहल और आज की क्लास बेज़ड है 29 नमंबर के 10 हिंदु के इस एडिटोरियल पे अब आप पूछो के सर 29 नमंबर का रिटोरियल आज क्यों क्योंकि 29 नमंबर की क्लास को हमने मिस कर दिया था उस दिन चुटी थी और ये आर्टिकल इतना बढ़िया शांदार है कि हर इंडियन को इस आर्टिकल के बारे में इस इस्चू के बारे में पता होना चाहिए औल इंडिया जुडिशल सर्विसिस जिसमें एक ही एक्जाम से पूरे भारत में जजिजिस का सेलेक्षन होगा ये एक्जाम क्यों करवाया जाएगा और क्यों नहीं करवाया जाना चाहिए इस चीज का एनालिसिस आप इस क्लास में देखेंगे तो contemporary topic है जरूर से cover करना साथ ही देख लो अपना quiz मैं हमेशा यही कहता हूँ कि class करते हुए translation में मत खो जाये करो आपने बहुत सारे दूसरे teachers के साथ में channels के साथ में देखा होगा tutorial कैसे करते हैं आप सिरफ translate करते हैं ऐसा नहीं करना है यहाँ पर grammar को, vocab को और comprehension को साथ लेके चलना है और यह questions है आपके 11 class के last minute को एक try देंगे 11 out of 11 आपको मिलें यह आपको objective है चलिए class को शुरू करते हैं करें जी a non-starter क्या होता है वही non-starter देखो non-starter वो वाली गाड़ी है जो starting नहीं होड़ी कभी-कभी उतनक गाड़ी में पेट्रोल नहीं है self खराब हो गया, kick खराब हो गई ignition नहीं हो पा रहा इंजन में आपके active अबंद हो जाती है तो वो जो non-starter वाला काम है यह गाड़ीयां करती है non-starter उस गोड़े को भी बोला जाता है जो race में भागता ही नहीं है कभी-कभी गोड़े सब भगली है race में लेकिन एक गोड़ा खड़ा रहे गया तो वो गोड़ा है non-starter और वैसे ही real life में non-starter वो चीज़ है जो एक consistent failure आपके लिए लेकर क्या आती है समझा है, मेरी बात को समझ पाए एक exam है जिसको आप बार-वार attempt किये जा रहे है UPSC 22 साल की उमर से 40 साल की उमर तक दे रहे है लोग पशान कल से त्यारी कर रहे है UPSC की तो आपके लिए non-starter exam है क्योंकि आप उसमें सफलता नहीं ले पा रहे है तो कह रहे है जी ऐसे ही एक चीज हमें मिली है a non-starter जिस पे हमें failure ही मिला है ऐसा issue जिसमें हमेशा आगे बढ़ता ही हमें पीछे आना पड़ता है अब वो issue कौन सा है जी on the suggestion for an all India judicial services उस suggestion की बात हो रही है जो है all India judicial service के exam का पूरे भारत में एक exam conduct करवाया जाए जिसमें सारे भारत के हर code के judges की selection हो तो ये बात तो बहुत बार होती है लेकिन इस पे मलब कुछ conclusion नहीं निकलता चलिए title paragraph देखेंगे क्या कहना चाह रहा है non-starter मैंने आपको बता दिया completely ineffective or unsuccessful issue है ना complete failure आप इसको बोल सकते है अब देखो failure की बात हो तो a huge failure a huge failure इसके लिए हमारे पास 2-3 words है huge failure समझतों ना बड़ी नकामिया भी 3 of one words आने चाहिए huge failure के लिए 3 one words है मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे जिन बच्चों को आता है comments में डालो लिखने से चीजें दिमाग में बैठती है पहला one word है इसके लिए setback याद रहेगा setback दूसरा है जी debacle यह अच्छे level का है और तीसरा तो इससे भी अच्छे level का है लिख देता हूँ मैं फियास को ठीक है बड़ी नाकामियाबी के लिए यह तीन one words होते है याद कैसे रहेंगे class कर लो रोज महिने में कम से कम चार बार ये एक हर एक word जो है चार चार बार repeat हो जाता है आपकी class के दोरान समझ गए चलो अब huge success के लिए कौन सा word है बड़ी कामियाबी के लिए बड़ी कामियाबी के लिए एक अच्छा one word है अपने पास break break through बड़ेंगे आगे वो कैब को साथ में लेके चलना है भई आगे करहें जी all India service for judges may not ensure higher diversity करहें जो all India service है judges के लिए एक exam हो सारे भारत के judges उससे select हिये जाए करहें हो सकता है ये ensure ना करे ऐसा भी हो सकता है कि ये सुनिश्चित ना करे guarantee ना दे higher diversity की बहुत बड़े scale पे विविदता की diversity क्या होती है आप नहीं चाहेंगे कि एक ही जाती के लोग judge बनते रहें या एक ही area से लोग judge बनते रहें आप चाहेंगे कि हर तरह का आत्मी judge बने क्योंकि समाज में हर तरह के issue होते है है ना अगड़ी जाती पिछड़ी जाती ये धरम का वो धरम का इस area का उस area का यही तो diversity है विविदता है variety है तो अगर एक ही exam करवाओगे तो इस से आप diversity को हो सकता है kill कर दे साथ ही YIT app पे आप तयारी कर सकते हैं अपने exams की चाहे SSC हो descriptive writing हो UPSC का हो या banking का हो app का link comment section में दिया गया है writing के course में आप सीख सकते है writing लगबग 60-70 घंटों में फाइदा आप ले सकते हैं इस course का UPSC के course में आप अपना medium change कर सकते हैं किसी और language से English में migrate कर सकते हैं UPSC के सभी aspects covered है answer for writing, essay writing, descriptive writing CSAT SSC और banking के course में आपको सारे variety के questions solve करना सिखाया जाता है 100-100 घंटों के courses हैं आप भरपूर अपने practice कर सकते हैं कोई question हो, query हो, team का number है what's up, आप इस number पे team से जूड़ सकते हैं via what's up चली अपनी vocab sheet है पांच से words अपने पास mood से शुरू करेंगे mood जो है न बड़ा अजीब सा word है क्यों? इसकी दो forms है verb form और adjective form verb form में इसका meaning कुछ होर होता है adjective form में इसका meaning कुछ होर होता है verb form में इसका meaning होता है किसी चीज़ पर गहरे से विचार करना सोचना, discuss करना, think करना the UPA government mooted the idea of a GST system and the NDA government implemented it UPA की सरकार ने moot किया carefully thought किया सोचा किसको GST के idea को और NDA की सरकार ने इसको implement किया इस idea को आगे बढ़ाया ठीक है तो 2004 में जो मिल्वान सिंग की सरकार बनी थी वहाँ से GST के बारे में इन्होंने दूसरी countries को देख करके copy किया कि हम भी GST लाते हैं और NDA की सरकार 2014 में जैसे AI, BJP की सरकार इन्होंने 16-17 में GST को लगा दिया ठीक है, deliberate करना way करना, consider करना moot के synonyms है, अब देखो यही moot word कभी-कभी adjective बनके आता है, noun से पहले और इसका मतलब होता है debatable ऐसी चीज जिस पे बहस हो It's a moot question It's a moot question When will the pandemic be over? यह एक arguable या debatable question है कि यह महामारी कब खतम होगी Of course अब महामारी खतम हो चुकी है यह sentence तब बनाया था हमने जब COVID चल रहा था ठीक है? तो यह debatable है, moot है arguable है, unsettled है या unresolved है तो यह words बना moot आप इन दोनों में से एक form में आर्टिकल में देखेंगे चलो अगला word है instrumental क्या होता instrument? देखो instrument का मतलब होता है अपकरण thermometer एक instrument है temperature को नापने के लिए अच्छा, weighing machine क्या है? एक instrument है आपका वजन करने के लिए intuitive क्या है? एक instrument है आपकी length को measure करने के लिए तो instrumental हर वो चीज है जो एक उपकरण की तरह है एक instrument की तरह है किसी काम में हाथ बटाए हैना किसी चीज में helpful हो किताबे instrument होती है पढ़ाई के लिए नौकरी instrumental होती है जो है career के लिए हैना ऐसे इसको थोड़ा सा connect करके रखना भगत सिंग had an instrumental role in India's freedom struggle भगत सिंग का एक बहुत ही महत्रपून या helpful role था भारत की आजादी के जो है संधर्श में हैना struggle में instrumental को conducive भी बोलते हैं assisting भी बोलते हैं आप इस word को conducive को article में देखेंगे चलिए अगला word है well-versed देखे well-versed वो आदमी है जिसको किसी चीज के बारे में अच्छे से पता है अच्छे से वो informed है अच्छे से उस बारे में पढ़ा हुआ है जैसे economist होंगे ना वो well-versed होंगे economic term से inflation क्या होता है growth क्या होती है mandi क्या होती है कोई engineer है तो वो well-versed होगा engineering thorem से बर्नुली की thorem क्या है Pythagoras thorem क्या है समझ पा रहे ना मेरे बात को आप मैं well-versed होंगा English मेरा language है मेरा first second language है आपको पढ़ाता हूँ मैं हाला कि मैं भी student हूँ English का लेकिन मैं well-versed हूँ English कैसे पढ़ानी चाहिए है तो इस तरीके से word आप याद रखे हर आदमी किसी ना किसी चीज में well-versed होता है people well-versed in the string theory expect to find a god equation by the end of the decade वो लोग जो अच्छे से string theory से well-versed है string theory नाम की theory को अच्छे से जानते हैं वो expect कर रहे हैं कि god equation को find कर लेंगे इस दशक के अंत में अगले 10 सालों में god equation वो equation है जो single equation पूरे universe को explain करती है कैसे ग्रह बने, कैसे atom बने जो बड़ा और छोटा दोनों को mix कर दे वो होता है god equation planets और atoms को दोनों को explain कर दे चलिए well-versed को scholarly भी बोलते हैं विद्वान बोल सकते हैं well-versed second last word है override देखें जी override या overrule या supersede अंगलेजी में तीनों words का मतलब होता है किसी दूसरी चीज की जगा ले लेना उसकी जगा पर आ जाना use करके दिखा देते हैं the welfare of citizens should override all other objectives in the policies of a state जो welfare है citizens का भलाई है नागरिकों की उसको override कर लेना चाहिए उसको dominate करना चाहिए या हटा देना चाहिए सभी दूसरे objectives को जो किसी भी state की policy की होते हैं किसी भी government की जो नीती की होते है यहनि सबसे पहले नीती government की कोई भी government आजाए कोई भी policy बनाए सबसे पहला objective उसका यह हो कि लोगों के बदाई हो बाद में सब चीजे दूसरी हो और वैसे the latest ruling of the SC या Supreme Court overrides the rulings passed by the Delhi High Court in the past जो नई ruling आई है नया decision आया है Supreme Court का वो dominate करता है या जगा ले लेता है override करता है सभी उन rulings को जो past की गई है Delhi High Court के द्वारा past में मेरे ख्याल से यह word आपकी समझ में आ गया होगा super seed की spelling देख ले न अंग्रेजी का ऐसा word है अकेला जिसके last में seed लिखा जाता है और s-e-d-e से seed लिखा जाता है यह तो seed लिखने के यह तरीके होते है c-e-d-e-d या c-e-d-e ठीक है तो super seed में अक्सर आपको examiner यहाँ पे c लगा के देगा यहाँ पे s आएगा अकेला ऐसा word है जिसके last में s-e-d-e आता है अंग्रेजी में चलिए last word अपना आज का proposition proposition बड़ा ही प्यारा word है देखे proposition का पहला meaning है proposal offer दूसरा meaning है situation समझे मेरे बात को यह word बना कैसे है proposal और situation से बना है यह proposal मतलब offer situation मतलब हालात दोनों meaning combine कर दो बन गया proposition making easy money has always been an attractive proposition easy money को बनाना असानी से पैसा कमाना हमेशा से ही एक attractive proposition रहा है अकर्शक offer रहा है या अकर्शक situation रही है इसलिए लोग जुआ खिलते है dream 11 है ना dream करो बड़ा करो क्यों करते है मेहनत ना करनी पड़े हाथ पाउँ ना हिलाने पड़े easy money मना ले है ना करोड़ बती बन जाए तो यह proposition है एक attractive proposal है या situation है इसको premise, hypothesis या proposal भी बोलते हैं you'll see the word proposition in the article today छे words है खूब detail में करवा दी है अब आजाओ article पर एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हुआ है समरी यह है जी, all India Judicial Services यह exam जो ना करवाने का बहुत टाइम से सोचा जा रहा है लेकिन जब आप इसके अंदर गुसते हैं इस exam वो करवाने के पीछे के reasons देखते हैं तो आपको लगेगा कि इसको करवा के फाइदा कम और नुकसान जादा फाइदे क्या है इस से पूरे भारत में एकी exam होगा, judges की monopoly तूट जाएगी, उस exam से decide होगा, कौन सा judge कहां पे किस जगह बैठेगा, है ना, states के पास से चली जाएगी, center के पास centralized powers आ जाएगी, लेकिन नुकसान भी काफी है वो नुकसान आपको इस article में बताए गई है, इस exam को करवाने के, आज की tone है analyzing, इस exam को analyze करके आपको बता रहा है, फाइदे और नुकसान, तो चली अब शुरू करते हैं, interesting है, कहानी की तरह समझना, कह रहे जी, good intentions do not always make for sound policy, कह रहे अच्छी जो भावना हैं या इरादे हैं, हमेशा वो make for नहीं करते हैं, हमेशा वो इंतजाम नहीं करते हैं, या हमेशा वो बदल नहीं जाते हैं, sound policy में मजबूत नीती में, sound का मतलब आवाज भी होता है, sound का मतलब मजबूत भी होता है, तो कह रहे हैं हमेशा ऐसा नहीं है, या अच्छे इरादे होंगे, तो आप क पिंग कलर में, make for करना और provide for करना दोनों एक ही फ्रेजल वर्प्स हैं, common है, दोनों का मतलब होता है किसी चीज का इंतजाम करना, ठीक है, do not provide for या do not, do not make for, याद रखेंगे दोनों फ्रेजल वर्प्स किसी चीज का इंतजाम करना, प्रेसिदेंट रॉप्दी मुर्मु सब्सक्राइशन, that the creation of an All India Judicial Service or AIJS, will help diversify the judiciary, by allowing bright youngsters from varied backgrounds to become judges, through a merit-based process, revives the debate. सेंटेंज तो बहुत लंबा है, इतना ही पढ़ लो, किरेंगे जो प्रेसिदेंट साहब है, मुर्मु साहब, इनका जो सजेशन है, मैडम का, और क्या सजेशन है भाई, that वो ये, कि creation हो जाए, एक All India Judicial Service नाम के एक्जाम का, हैना एक नहीं सर्विस बन जाए, इस पर एक न पालिका के अंदर, और कैसे, अलाओ करके, इजाज़त दे करके, कि ब्राइट यंग्स्टर्स जो है, जो तेज बुद्धी वाले, जो नोजवान जो है, अलग-अलग वैरीड बैक्ग्राउंड के, अलग-अलग प्रिस्ट भूमी के, कि वो जज बन सके, इट विल अलाओ बेस प्रॉसेस के जरी है, एक ऐसी प्रॉसेस हो, जिसमें मेरिट चलती हो, जिसके नंबर ज्यादा वो पहले बड़ा जज, कह रहा है जी, यह जो सजेशन है न, यह रिवाइव कर दे रहा है अस डिवेट को, मैडम का जो सुझाव है, प्रेसिडेंट मैडम का, वो फिर से जान दे रहा है, रिवाइव कर रहा है इस बहस को, और कौन सी बहस है भई, बहस बड़ी पुरा नहीं है, on whether a national system of recruitment at the district judge level is desirable, बहस इस चीज़ पे है कि हाँ या ना कि एक जो national system है, recruitment का district judge के लेवल पे, क्या वो desirable है या नहीं, क्या वो desire किया जाता है, यह क्या वो उसकी होती है, तो हम उसको desire करते हैं, हम चाते हैं वो चीज आए, तो क्या हम चाते हैं नहीं चाते, sentence लंबा था मेरे काल से आपने छोटा-छोटा करके पढ़ लिया होगा, समझ आया होगा, अगर इतना आपने समझ लिया ना, कि suggestion subject है, और revives इसकी वोब है, तो यह sentence आपको समझ आदमी जजज बने, हर धरम का आदमी जजज बने, हर शेत्र से आदमी जजज बने, तो इस डैवर्सिफिकेशन हमें जुडिशरी में चाहिए, नैशनल सिस्टम ओफ रिक्रूटमेंट जो है, इसकी वोब है, desirable, desirable word जिसका desire सभी को, इसका एक बहुत ही अच्छा synonym है, enviable, लिख देता हूं, enviable, envy का मतलब होता है, आपकी किसी के लिए इर्शा, और कैसी वाली इर्शा, कि मुझे भी मिल जाए, जो इसके पास है, ठीक है, उसको अंग्रेजी बोलते है, envy, तो enviable कौन सी चीज है, जिस चीज को लेकर के सब के मन में इर्शा हो, कि हमें भी मिल जाए हमें भी मिल जाए, और वही चीज, desirable होती है, जिसका desire है, वही enviable होगा न, जिसको सब envy करते हैं, जिस चीज से सब जलते हैं, हमें भी मिल जाए, वही चीज तो desirable है, तो undesirable अगर इसका उल्टा करना चाहूं, जिसका किसी को desire नहीं है, undesirable, तो इसका उल्टा जो है, envy से ऐसे ही vocab create होती है, desirable, enviable, undesirable, unenviable चलो आगे बढ़ते हैं, आज के quiz में सारे words पूछे हों आपसे करे, the idea has been mooted and discussed in the past and has been part of discussions on official policy in the union government for years करे, यह बहस नहीं नहीं है, यह विचार moot किया गया है इस पे carefully बात की गई है, सोचा गया है और discuss किया गया है past में भी पहले भी और यहीं जो विचार है, यहीं जो ख्याल है, idea है यह रहा भी है, has been, एक हिस्सा उन discussions का जो है official policy को लेकर के, हमारी केंदर सरकार में union government में, पिछले कई सालों से तो बात तो इस पे पहले भी होती आई है idea subject है, इसकी तीन verbs है पहली verb है, has been mooted दूसरी verb है, has been discussed और तीसरी verb है, has been यहाँ पे has been mooted, has been discussed passive voice में, has been plus में V3 ठीक है, has been यहाँ भी लगा हो है और यहाँ पे has been active voice में, perfect tense में has plus में V3 समझे न, B plus में V3 नहीं आ रहा idea विचार रहा है, idea has been a part of discussions करे जी, however, as the union law minister disclosed last year in the Raj Sabha there is no consensus on the proposal करे लेकिन बात ही है कि जैसा कि हमारे Kendriya law minister ने Mr. Kiran Rijajuzuz ने disclose भी किया था last year, पिछले ही साल राजसवा में कि कोई भी consensus आज तक इस proposal पे नहीं बनी है कोई भी सहमती अभी तक इस proposal पे नहीं आई है consensus क्या होता है सभी की सहमती, unanimity या agreement union minister की वोब है disclosed, consensus की वोब है consensus की वोब है करे जी, only two high courts agreed to the idea while 13 were against it मैस तीन ही, दो ही high courts जो है, इस idea के लिए agree हुई है और 13 high courts इसके against थी इसके खिलाफ थी, इस proposal के against थी अच्छा, आगे करे the AIJS may not be the penitia, it appears to be करे अब judge वज, high court तो सभी के सभी इसके खिलाफ ही है है न, सभी high court जाती है कि एक exam ना हो करे अब इसके चाहने के पीछे reasons बताएगा आपको करे जी, जो service है ना, AIJS All India Judicial Service ये हो सकता है, वो penitia होई ना वो रामबान होई ना, penitia क्या होता है एक रामबान दवाई जिसमें सभी जो है न सभी विमारियों का इलाज हो जाता है जैसे वो लक्षपन जी के लिए अन्वान जी लेका आया था न, वो बुटी क्या नाम था उसका संजीवनी, उसको बोलते है penitia करें जी हमारे हिसाब से भी यह एक्जाम जो है, एक penitia नहीं है जैसा कि यह दिखाई देता है देखने में लगता है, it appears to be अच्छा क्यों नहीं है, यह आगे देखते हैं AIGS जो एक्जाम है, इसकी वर्ब है may not be, it की वर्ब appears इट आया है AIGS एक्जाम के लिए penitia का मतलब होता है जैसा मैंने आपको बताया, राम मान ओश्डी इसको आप remedy या cure-all या अलेक्जिर से भी बताते हैं अलेक्जिर जो है penitia का एक advance इना नहीं है कोशिश करना इस one word को है ना याद रखने की अलेक्जिर, ठीक है करा वो इसलिए the current system of recruitment of district judges through the respective high courts and other subordinated judicial officers through public service commissions is more conducive more conducive to ensuring diversity करा जो हाल में system है जिसको सरकार बदलना चाहती है जो है recruitment का district judges की और किसके जरिए respective high courts के जरिए तो अगर बाड मेर भीकानिर में judge को चूज करना है किसी district judge के लिए district court के लिए तो जोत्पुर high court में जो judge बैठे है वो ही decide करेंगे किस judge को चूज करना है करा यह जो system है इनके जरिए जिसमें judge चूज किये जाते हैं और या फिर दूसरे के लिए diversity को सुनिश्चित करने के लिए विवित्ता को अच्छा ऐसा क्यों भई करा है there is scope for both reservation and a clear understanding of local practices and conditions करा है कि क्योंकि इस current system में एक scope है एक गुंजाईज है दोनों ही चीजों की पहली चीज है reservation या अरक्षन और दूसरी चीज है एक साफ साफ समझ local मुदों की conditions की और practices की sentence मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा अभी जज को high court high court से चुना जाता है district जो है court के judges को of course उसका exam होता है सब process है लेकिन काम जो है state की high court करेगी और जो subordinate judicial officers होते हैं जैसे ये court में translators होते हैं stannos होते हैं clerk होते हैं ये सभी high court के और जो district court के दूसरे officers हैं उनको public service commission देखती है state की करे इस system बड़ा अच्छा है बड़ा ही conducive है बड़ा helpful है कि इस से diversity को ensure किया जा सके क्योंकि इस system में पूरी गुणजायश है reservation वाले को reservation मिल जाएगा इसमें reservation तो है और साथ ही आपको clear understanding मिलेगी local practices और conditions की चलो अब ये कैसे मिलेगी आगे देखते हैं current system जो है ये आपका subject है is इसकी verb है scope की verb है scope का मतलब होता है गुणजायश या दारा ठीक है ये गुणजायश वाला मीनिंग आ रहा है conducive, instrumental, या pivotal किसी काम में helpful, किसी काम में सहायक जिसे thermometer और वो सब मैंने आपको example दिये थे conducive, instrumental, या pivotal अचा ऐसे क्यों है बई करे जी unlike the civil service judges are not assisted by an experienced lower bureaucracy in decision making करे जी civil services से बिलकुल उल्टा जिसमें ये IAS, IPS आते हैं forest services वाले आते हैं करे जी इससे बिलकुल उल्टा judges जो हैं, वो assist नहीं किये जाते हैं उनको assistance नहीं मिलती है और किसकी experienced lower bureaucracy की decision making में तो अगर आप IAS बने हैं तो आपके पास एक commissioner होगा commissioner के नीचे director होगे director के नीचे secretary होगा जो additional secretary है या फिर उसके नचे section officers होगे तो अगर आप IAS बने हैं तो आपको अकेले सारा काम नहीं करना है वो सब लोग आपकी help करेंगे आप तो नहीं नहीं हैं वो सब कुछ आपको बता देंगे department में कैसे काम होता है लेकिन judge के case में ऐसा नहीं होता judge को तो अकेले decision लेना है वो ऐसे बुला के नहीं बूसता किसी को कि आप बताओ इसको क्या करें टांग दें इसको या छोड़ दे तो judges are not assisted by lower bureaucracy and they require to be well-versed और वो required होते हैं उनको ऐसी requirement होती है कि वो well-versed हो विदवान हो in issues involved for judicial functioning उन सभी issues में जो judicial functioning में involved है जिनका कानून की प्रक्रिया से संबंध है समझ गे judges की वोबे are assisted या are not assisted rather they की वोबे require well-versed होना, scholarly होना, विदवान होना well-read होना, well-understood होना किसी चीज में आपका अच्छे से ज्ञान होता well-versed होते है चलिए ये एक पहला reason इसने दिया चलिए अब आगे बढ़ते हैं next paragraph के आते हैं इसी को और build करेगा करेजी article 312 of the constitution as amended by the 42nd amendment provides for the creation of an AIJS and requires a resolution adopted by the council of states with two-thirds majority and a parliamentary law करेज दूसरी problem ये है कि article 312 जो है हमारे समिधान का जिसको amend भी किया गया था 42 में समधान संसोजन से constitutional amendment से कह रहा है ये article 312 provide for करता है उपर आया था make for यहां आ गया provide for किसी चीज का इंतजाम करना ये article बड़े अच्छे से इंतजाम करता है इस AIJS नाम की service के creation का और ये require करता है इस चीज को जरूरी बनाता है किस चीज को भाई चीज ये है कि एक resolution हो एक पूरा resolution क्या होता है ये एक कानून का एक proposal होता है जिस पर सब sign कर देते हैं तो वो resolution पास हो जाता है है ना अपनी parliament में राजसभा लोगसभा में resolution जाते है तो करें जिए एक इसी तरीका के प्रपोजल हो resolution हो कानून का प्रपोजल हो जो अडॉप्ट किया जाए council of states के द्वारा council of states क्या है भारत के जो राज्य है उनकी council को उनकी सबा को ही council of states बोलते है तो ये resolution हर राज्य के द्वारा अपनाया जाए और कैसे दो तिहाई majority के साथ लगवग 66% राज्यास को मान ले और एक parliamentary law बने इसके लिए एक parliament की तरब से कानून भी बने तो ऐसे ये AIJS नहीं हो सकता भारत के जितने भी राज्याएं हैं और केंदर शासित प्रदेश हैं जिनकी खुद की assembly है इन सभी को मिल करके दो तिहाई बहुमत से इस AIJS के resolution को पास करना होगा और फिर एक parliament में कानून बनेगा उसके बाद ही एक्जाम हो सकता है तो सबसे बड़ी रुकावट ये भी है आर्टिकल 312 की वहब है प्रोवाइट फोर ठीक है और दूसरी वहब है requires constitution का c बड़ा है क्योंकि ये proper noun बनाये गया है यहाँ c बड़ा लिखकर के हम ये बता रहे है constitution of India ठीक है दा लगाय जाता है constitution से पहले हमेशा करे जी this constitutional recognizes that rules governing the subordinate judiciary in the states will have to be superseded by a central law करे जी constitution ये recognize करता है ये जो article है समिधान का ये recognize करता है कि जो rules है जो कानून है जो govern करते हैं subordinate judiciary को subordinate मतलब जो junior है judiciary मतलब नयाए पाले का subordinate judiciary क्या होती है sessions court और district court तो जो भी rules बने हुए है district और session courts के judges को चलाने के लिए उनको govern करने के लिए हर राजय में अलग अलग बने हुए है कराएगी उन सभी rules को supersede किया जाएगा over rule किया जाएगा उनको हटाया जाएगा उनकी जगा ली जाएगी एक central lock के द्वारा और किसलिए for this proposal to achieve fruition इस proposal को fruition achieve करने के लिए इस proposal का effective बनने के लिए when you achieve fruition आपको फल मिल जाता है तो ये एक्जाम को लगाने के लिए आपको हर राजय के sessions और district courts की न्यूकती का process उनकी service की जो conditions हैं वो सारे rules को change करके एक central कानून लाना पड़ेगा ये भी मुश्किल काम है constitution की verb है recognizes rules की verb है will have supersede करना over rule करना किसी चीज की जगा ले लेना उसको हटा करके करा it is unlikely that all states will agree to one more subject from their domain being consumed by centralization ये भी बड़ा unlikely है कि जो सभी states है हमारी राजय है वो agree हो जाएंगे इस चीज को लेकर के कि एक और subject जो है उनके domain से उनके दारे से consume होता हुआ ये खाया जाता हुआ centralization के द्वारा तो state list है union list है concurrent list है अलग-अलग subject दिये गए है health पे state कानून बनाएगी police पे state कानून बनाएगी है न किसी और चीज पे center कानून बनाएगा तो state की list से center की list में चला जाएगा सारा judiciary का system तो states भी जो है likely जो है agree नहीं करेंगी इस चीज से कि हमारा जो judges को लाने या ले जाने का system में अब center देखे it की वाबै इस states की वाबै will agree करे जी on the face of it it may appear that a national service for judges not inferior to the post of district judges with supernution age of 60 will be an attractive proposition for young lawyers to apply for it करेंगी एक और चीज भी देखो on the face of it on the face of it का मतलब होता है देखने में किसी चीज के चहरे से है नब अगर आप देखेंगे prima face on the face of it देखेंगे या apparently जाहिर तोर पे समझेंगे तो ऐसा आपको लग सकता है it may appear ऐसा आपको धोका हो सकता है कि अगर national service आगी judges के लिए ये exam आ गया और वो judges के लिए जो inferior नहीं होंगे जो छोटे नहीं होंगे district judge की post से करा और जिनकी supernution age होगी जिनकी retirement age होगी 60 साल supernution मतलब retirement करा ये exam बड़ा attractive होगा proposition होगा attractive वाला पहले अलल भी करोगे फिर ही आप judges judiciary में होगे तो देखने में आपको लग रहे है कि exam बनेगा तो सब को मोका मिलेगा ऐसा है नहीं है ना सब young lawyers है इस exam के लिए नहीं बैठेंगे क्यों नहीं बैठेंगे it की verb है may appear it की दूसरी verb है will be on the face of it का मतलब होता है देखने में inferior का मतलब होता है नीचे का है ना superior मतलब उपर का inferior मतलब नीचे का अब दो grammar concepts है फटा बटा आपो करवा देता हूं बड़े interesting है देखिए जब भी आप compare करते हो adjective यूज़ करके greater than faster than more intelligent than higher than जब then लगा करके comparative degree का इस्तेमाल होता है तो यहाँ पे inferior जो की खुद भी comparative degree है inferior का मतलब होता है नीचे दरजे का है ना तो inferior को जो है आप two के साथ कैसे यूज़ कर रहे हो यहाँ भी तो then लगना चाहिए higher than faster than smarter than inferior than देखो concept यह है कि यह कुछ ऐसे adjectives English में जो अपने साथ में then नहीं लेते और इन adjectives को आपको याद रखना है superior, inferior senior, junior anterior, posterior और prefer and prior prefer एक verb है बाकि सभी adjectives है समझ गे ना superior, inferior, senior, junior के साथ में कभी भी then नहीं लगाए जाता he is senior than me गलत है he is senior to me he is junior to me this product is superior to that product anterior का मतलब होता है सामने वाला या पहले वाला before जो है ना before उसको anterior बोल सकते है जैसे January is the month anterior to February January वो मन्त है जो फर्वरी के सामने आता है और साथ पहले आता है समझ गे ना posterior का मतलब होता है after to posterior to something sentence कुछ बनाएंगे तभी ये concept आपके दिमाग में बैठेगा Charlie Munger was senior than Warren Buffett in the field of investing Charlie Munger जी की आज डेथ हुई है जब वीडियो मैंने बना रहा हूँ आज और इसलिए मैंने sentence बना दिया Warren Buffett के right end हुआ करते थे 99 के एजमिंड की डेथ हुई है तो Charlie Munger जो है Warren Buffett के दोस्त वो senior थे Warren Buffett से investing के field में निवेश के field में sentence गलत है senior then नहीं आएगा senior to Warren Buffett बस यह concept है 8 words आपको याद रखने है इनके बाद में then नहीं लगाना ये किताब detail करती है detail में बताती है सभी महत्तपून events को जो war से पहले हुए थे या anterior हुए थे anterior मतलब before या पहले anterior then भी गलत है anterior to लिखेंगे और वैसे ही the company the quality of company's products ठीक है the quality of company's products was inferior than its competitors but were but इतना लिख दो चलो लंबा मत करो ठीक है quality जो है company की products की वो inferior थी वो घटिया थी वो कम तर थी इसके competitors से last sentence जो है इसको खुद से try दो मुझे पता है देखते ही आप इसका answer निकाल लोगे लेकिन खुद से करो ठीक है मैं नहीं बता रहा आपको करना है inferior की बाद में क्या लिखना है या पे then की दिखा क्या लिखना है बस वो ही 2 लगाना है ठीक है चलो आगे बड़े अच्छा अब ये last sentence बना ये मैं आपको इसलिए homework में दे रहा हूँ क्योंकि इसमें एक error और है superior, serial, virious सब हो गया वो छोड़ तो वो तो हो गया आपने then का 2 बना दिया मैं बना देता हूँ वो तो हो गया इसके अलावा इसमें एक error और है किसी और concept से related वो concept अभी आगे आभी जाएगा खुद से try करके बताना comments में कितने बच्चों को वो error पगड में आई चलो आगे बड़े दूसरा जो concept है वो है on the face of it on the face of it एक adverb है इसका मतलब है दिखाई देने वाले दोर पे या जाहिर दोर पे on the face of it Europe is at the brink of a war देखने में on the face of it देखने में या seemingly Europe war की कगार पे है brink of war है brink का मतलब आप समझते हैं न कगार ये वर्ड बहुत बार देख चुके हैं आपने देखने में sentence है है योरोप अकेला है तो आपने लिख दिया on the face of it लेकिन गलती कहा होती है on the face of them Russia and Ukraine are involved in the long term conflict देखने में on the face of them Russia और Ukraine जो हैं देखने में एक long term conflict के अंदर involved है them क्यों लगाया क्योंकि अब यहाँ पे Russia युक्रेन दो involved हो गए on the face of it के जएगा them कर दिया यह गलती है जो ज़्यादा समझदार हो जाता है कभी-कभी ऐसी गलतीयां करता है आप subject verb agreement करवा रहे थे adverb की form को भी change कर रहे थे यह तो adverb है ना on the face of it adverb को subject verb के इसाब से मत चलाओ Russia युक्रेन देख करके पंगे मत ले लेना इसको them मत कर आना यह it ही है ठीक है यह adverb फ्रीज है ऐसे ही रहेगा यह common सी error है इसमें ध्यान दखना examiner देता आपको इस तरह की चीज़े एक concept और देख लेते हैं यह inferior वारा तो हो गया ना inferior वारा तो हो गया और यह भी हो गया चलो यह जो sentence है ना इसमें एक गलती और छूट गई पकड़ में आई कि आपके आने चाहिए थी नहीं आई तो गलत बात है यह जो फ्रेज है ना brink of a war cusp of a war इनके आगे हमेशा on लगता है ठीक है यह पूरा फ्रेज ही असा होता है on the brink of something on the words of something या on the cusp of something किसी चीज की कगार पे होना on लगेगा at नहीं चलिए grammar आज की खूब हो गई है ना अब एक दो sentences है last के फटा बट देखो इनको कह रहा है जी कहां पहुँच गए कह रहा है however it cannot be forgotten that legal education lacks countrywide uniformity कह रहा है जी यह चीज भूली नहीं जा सकते it cannot be forgotten cannot be plus में वर्ब की third form passive voice और क्या चीज भई that वो यह जो legal education है वो पूरे देश में countrywide uniformity को lack करती है uniformity मतलब एक रूपता unoplus में form एक जैसी बराबरी जैसी form तो कहीं पर legal colleges जो अच्छे हैं law colleges कहीं पर बहुत खराब है कहीं जी after enrolling lawyers typically consider judicial service based on practical experience rather than academic brilliance enroll करने के बाद में जो lawyers होते हैं typically या आम तोर पे consider करते हैं judicial service को लेकर के practical experience के अधार पे बजाए या rather than academic brilliance के हिसाब से इसका मतलब क्या है अगर आप एक बहुत अच्छे lawyer है academically आपने बहुत अच्छे marks लिये हैं समझ भी बहुत अच्छे है कानून की तो आप जरूरी नहीं है judge ही बने lawyer बन करके भी अपनी academic brilliance को आप बना कर रख सकते हैं राम जेट मलानी बन गए समझ पर हो में मेरे बात को एक बड़ा lawyer भी हो सकता है जिसको उतनी ही academic knowledge हो जरूरी नहीं है उसको judge बनना ही पड़े वो judge इसलिए बनते हैं क्योंकि उनको practical experience सही होता है है ना judge की कुरसी बेटने का वहाँ बैठ करके फैसले करने का इसलिए वो बनते हैं lawyers की वाब है consider अच्छा और क्या करते हैं वो भी करे जी toppers especially from the few elite law schools are unlikely to sit for a national judicial service recruitment examination करे इन में भी जो toppers हैं खास करके जो थोड़े बहुत जो है elite यानि high level के law schools है the few मतलब जो भी थोड़े बहुत अब ये law schools high level के कुन से हैं national law universities NLU's बोलते हैं इनको जैसे अपने जोदपूर में है राजस्तान में हैं बैंगलोर में हैं 4-5-10-20 जो भी है बड़े schools हैं ये करे इनके भी जो toppers हैं बड़ी बड़ी universities के ये भी unlikely हैं ये भी अज संभावित हैं कि ये sit करेंगे या बैठेंगे इस test के अंदर judicial service recruitment exam के अंदर क्यों नहीं बैठेंगे भई toppers की वाब है आर unlikely का होना है यानि किसी चीज़ का likely ना होना संभावित ना होना करेंग वो इसलिए नहीं बैठेंगे in comparison options such as litigations, joining law firms and going into the corporate sector will appear more beneficial क्योंकि comparison में ये सारे जो option है जैसे पहला case है पहला option है litigation litigation क्या होता है court case में भाग लेना, अपनी दुकान लगाना, खुद से court case लड़ना criminal lawyer, civil lawyer, civil suit या फिर किसी law firm को जोईन कर लेना किसी firm का जोईर lawyer बन जाना या फिर corporate sector में किसी company का lawyer बन जाना, क्यार कंपेरिजन में judge बनने के ये सारे option जो है ज़्यादा beneficial है खुद की practice करने वाले lawyer तो करोडों में कमाते हैं, बड़े बड़े lawyers वो क्यों judge की judge बनेंगे और सवा लाक रुपे तनखवा पे जिंदी भर काम करेंगे, है ना, तो ये option इनको ज़्यादा अच्छे लगते हैं, बड़े toppers को options की वह है, will appear करे जी further given that the number of district judges elevated to the high courts is much lower than those from the bar the lack of certainty on career progression may also may also render a national judicial service unattractive करे जी इसके बाद भी अगर आपको लगेगी exam करवाना है, तो फिर देख लेना given, देखते हुए चीज को given, given का मतलब समझते है ना considering या देखते हुए करे जी देखते हुए उस संख्या को उस number को जो district judges का है और जो elevate होता है, promote होता है higher level पे आता है, high court में करे वो number बहुत कम है much lower है, और किसके मुकाबले बजाए उस number के या उन judges के जो आते हैं बार से करे जी, सीज को दिखते हुए जो lack of certainty है जो आपकी आयनिश्चिता की कमी है करियर की progression में, करियर के आगे के graph में वो भी render कर देगी, बना देगी render करना यानि make करना बनाना इस national exam को judges का बड़ा unattractive कहने का मतलब क्या है lawyers की बार में से जो district judge में लोग आते हैं मा लेजे बार council में आपने लैलल भी की, अपना सारा course course किया, आप बार council में चले गए फिर आप बनगे district judge, 100 judge बने है न, 100 lawyers जो है, जजज बने district court से high court तक मेरी खल 5 जाएंगे, या 10 जाएंगे तो फिर कोई आदमी judge बनना ही क्यों चाहेगा, टॉपर हो करके नहीं बनना चाहेगा न, तो कहने का मतलब यह जी, यह exam unattractive रहेगा इन लोगों के लिए, क्योंकि lawyer के काम में भी खूब पैसा मिलता है, the number जो है, इसकी verb है, is, the number हमेशा, the number हमेशा singular verb लेता है, याद है न, a number जो है, उसकी verb होगी plural, और the number जो है, इसकी verb होगी singular, elevated यानि promoted, lack of certainty की verb है, may render certainty का मतलब होता है, guarantee या निश्चित्ता, किसी चीज को किसी चीज की पक्का होने की quality render का मतलब होता है, बना देना अब जल्दी से अपने quiz की तरफ बढ़ेंगे first question आपका कह रहा है कि जी, इस author के इसाब से अगर देखा जाए कौन सा key factor है कौन सा सबसे important recruitment process में सबसे बड़ा difference क्या है absence of merit based selection भई यहाँ पर judges में merit नहीं लगती, civil services में लगती है, क्या यह difference है reliance on public service commission judges के मामले में public service commission की खूब reliance होती है, लेकिन civil services में नहीं होती, क्या यह फरक है necessity for understanding local practices, local practices को understand करने की बहुत ज़रूत होती है या फिर the role of experience lower bureaucracy आपके नीचे lower bureaucracy कितनी experienced है उसका कितना role है main level का question है, easy तो ही नहीं, आप social officer 4 ही अच्छे लग रहे हैं मुझे, easy नहीं है question मुश्किल है करवा रहा हम देखो, देखो जी judges को है न state से इसलिए लिया जाता है क्योंकि वो state की समस्चाओं को समस्थे है 36 गड़ में कोई judge लिया जा रहा है district court में तो 36 गड़ का आदमी लिया जाएगा state public commission के द्वारा या वहां के जो state का judicial service के exam है ताकि वो local issues को समझे और अपना फैसला देते हुए local issues को consider कर सके तो यह जोना सबसे बड़ा फर्क होता है civil servant और judges की recruitment process का यह lower bureaucracy कोई बात नहीं है जादा experienced है या नहीं है judge के पास होती है नहीं होती judge अपनी lower bureaucracy पे depend नहीं करता है फैसला अपने इसाब से अपने दिमाग से देता है किसी और से नहीं पूस्ता वो अलग बात है लेकिन recruitment process में factor यही सबसे different है civil services में local practices की understanding ज़रूरी नहीं है जादा लेकिन judges के लिए बहुत ज़रूरी है जो आदमी अपने शेतर की समस्याओं को और customs को समस्ता होगा वही वहाँ पे नय भी ठीक से दे पाएगा तो यह region है चलो second question पे आओ थोड़ा बड़ा कर देता हूं उसको करें जी कौन सा इसमें answer निकल गया आपका C ठीक है C आपका answer बनेगा what inference can be drawn from the statement that judges required to be well versed in issues involved for judicial functioning यह तो statement है कि judges को judicial functioning की process अच्छे से पता हो कानून के बारे में अच्छे से पता हो इस statement के क्या माइने है क्या inferences का मेंस लवल का question है भई चार inferences आपको दिये गए है judicial decisions heavily rely on local practices यह local practices पे बहुत है rely करते हैं सारे decisions lack of lower bureaucracy support necessities, judicial expertise lower bureaucracy का जो support की कमी है नीचे जो है experience staff की जो कमी है bureaucrates की उसके लिए उसकी वज़़ा से आपको judicial expertise चाहिए होती है आपको अच्छी सी knowledge चाहिए होती है जजिस कानून को लेकर के judicial decisions demand a deeper understanding of legal issues judicial decisions के लिए आपको legal issues की deeper understanding होनी चाहिए या फिर judges primarily rely on academic brilliance for decision making meaning नहीं निकाल रहा हूँ मैं चारों का आपको idea दे रहा हूँ answer देखो इसका बनेगा answer बनेगा C अगर judicial decision देना है तो legal issues पता होंगे तब ही दे पाओगे पूरी history पता होंगे किसी issue की कभी इस पे पहली बार बहस होई थी पुरानी अदालतों का क्या कहना है कानून की किताब में क्या लिखा है इसलिए judges को well versed होना बढ़ता है इसका मीनिंग नहीं है जाथा ऐसे लिखने को लिख दिया मतलब को relevance नहीं है इस question के साथ में तो बाकी तीन तो आप पड़ोगे तो मीनिंग निकल नहीं रहां का कुछ सी answer बनेगा थर्ड वाला थोड़ा सा easy है इस passes के context में ये बताओ कि कौन सा role जो है opposition का या फिर कौन सा role जो है high court की और state की जो opposition का होगा वो play करेगा इस all इंडिया judicial services को लाने में इसकी feasibility में बे high courts और कई state जो हैं इसके खिलाफ हैं तो उनके खिलाफ होने से AIJS पर क्या फरक पड़ेगा चार option आपके पास है और बहुत easy इसका answer है answer निकालो चारों को हिंडी में translate करो answer निकल आएगा side translation करने पर first comment में answer मैंने डाल दी है वहां से match कर देना चलो यह question तो खुद से करी लोगे मीनिंग ही तो निकालने प्रोपोजिशन प्रोपोजिशन क्या होता है proposal or situation is proposition है ना undesirable, pivotal, super seed, breakthrough match कर दो इनको columns को इस में मिलेंगी तीन errors और जिस portion में errors मिलेंगी उनको मैंने कर दिया है नेक्स क्लास में आपसे लेंगे मुलाकात, answer डाल दी है मैंने first comment में नीचे जाके चेक कर लो until then signing out